Welcome back students. आज भारत का 2023-24 का बजट पेश हुआ है। amritkal का यह पहला बजट है और इस बजट को लेकर के कई सारी चर्चाएँ भी हो रही हैं और कई सारे नवाचार करने का इस बजट के माध्यम से प्रयास किया गया है केंद्र सरकार द्वारा। बजट में सप्तर्षि नाम से सात प्राथमिकताएँ निर्धारित की गई हैं, सात लक्ष्य ऐसे प्राथमिकताएँ हैं जिनको एक पथ प्रदर्शक के रूप में लेकर के उन पर काम किया जाना है ताकि आने वाले वक्त में भारत एक सशक्त राष्ट्र बने, हमारी अर्थव्यवस्था सुदृढ़ हो, हमारा आर्थिक आधार बढ़े और एक देश संपन्नता की राष्ट्र राह पर आगे अग्रसर हो। तो उन सारी सातों प्राथमिकताओं में पहली प्राथमिकता थी कि सबका साथ सबका विकास, यानी समावेशी विकास। तो समावेशी विकास जो होता है, किस किस क्षेत्र में किस माध्यम से कैसे समावेशी विकास करने का इस बजट के माध्यम से सरकार प्रयास करेगी, उस पर चर्चा करते हैं। तो देखते हैं कृषि और सहकारिता क्षेत्र में समावेशी विकास के माध्यम से क्या किया जा रहा है। देखिए, समावेशी विकास मतलब होता है कि सबका विकास होना चाहिए। विकास की जो यात्रा है, विकास का जो प्रक्रिया है, उसमें कोई भी व्यक्ति छूटे ना, यानी कि भेदभाव ना हो। अगर कोई सरकार स्कीम चला रही है तो वह स्कीम जो भी उसके लिए लाभार्थी हैं उन तक पहुँचे। समाज के हर वर्ग को सरकार की जो योजनाएँ हैं, जो लोक कल्याणकारी राज्य की संकल्पना होती है, सबको जो कल्याण है, जो वेलफेयर स्टेट होता है, उसके माध्यम से सबको समावेशित करने का प्रयास किया जाता है। तो पहला प्रयास कर रही है डिजिटल सार्वजनिक अवसंरचना का निर्माण कर रही सरकार, यानी किसानों के लिए सुलभ समावेशी शिक्षा प्रद समाधान। जो डिजिटल माध्यमों से आप देख रहे होंगे, किसानों के पास मैसेज जाते हैं, ऐप आ गए हैं, उनके माध्यम से उनको जागरूकता दी जा रही है, उनको ट्रेनिंग हो रही है, उनको शिक्षाप्रद कैसे उनका समाधान समस्याओं का हो, वो सब डिजिटल माध्यम से हो, हो रहा है। तो यानी सब लोग इसमें समावेशित हो रहे हैं। कृषि गतिवर्धक कोष की स्थापना की गई है ग्रामीण क्षेत्रों में नवाचार स्टार्टअप को प्रोत्साहित करने के लिए, ये इम्पोर्टेंट है, आपको परीक्षाओं में आ सकता है। एनएनबी बागवानी स्वच्छ पौध कार्यक्रम, यानी उच्च मूल्य की बागवानी फसलों का उत्पादन बढ़ाने के लिए यह भी एक कार्यक्रम जो है बजट के माध्यम से लाया गया है। लक्षित निधियन यानी पशुपालन, डेयरी कार्य और मत्स्यिकी क्षेत्र को 20 लाख करोड़ रुपए का ऋण आवंटन किया गया है। यानी देखिए इसमें क्या है, एकदम लक्षित यानी टारगेटेड जो उनको फंडिंग की जा रही है ताकि जो लाभार्थी हैं, जो स्टार्टअप हैं, जो उसमें पैसा लगाएँगे उन तक पैसा पहुँच सके और वह आगे अपने जो भी उद्यम लगा रहे हैं उनको सफल बना सकें। भारत को मिलेट का वैश्विक केंद्र बनाना, इस बार पता है 2023 जो है यूएन का मिलेट ईयर ऑफ millets है। तो भारत सरकार का यह प्रयास है कि जो millets हैं उनमें का वैश्विक केंद्र बने। millets को श्री अन्न भी कहा जाता है, तो वैश्विक केंद्र बने। इनके अनुसंधान को बढ़ावा देने के लिए आईआईएमआर हैदराबाद को सहायता दिया जाना है। व्यापक रूप से उपलब्ध भंडारण की क्षमता स्थापित करना, यानी देखिए भारत में क्या होता है कि अन्न का उत्पादन बहुत ज़्यादा हो जा रहा है, फसलों का उत्पादन हो जाता है, लेकिन वेस्टेज बहुत ज़्यादा होता है। तो कैसे उनका भंडारण हो, कैसे कैसे उनका संरक्षण हो, उस पर भी बजट में कई सारे प्रावधान किए गए हैं। अब यहाँ पे देख रहे हैं ऋण बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं, बस एक झलक देख लीजिए। लगातार जो कृषि क्षेत्र में संस्थागत ऋण है, संस्थागत ऋण मतलब जो इंस्टीट्यूशन द्वारा बैंकिंग जो या नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल इंस्टीट्यूट है उनके द्वारा जो ऋण दिया जाता है, तो 2000 लगातार देख रहे हैं ये ग्राफ बढ़ रहा है और 2022 में एक सौ छियासी लाख करोड़ रुपए का ऋण मिला है। रिकॉर्ड खाद्यान्न उत्पादन भी बढ़ रहा है, तो आप देख सकते हैं 2022 में खाद्यान्न उत्पादन मतलब लगातार बढ़ रहा है भारत में। हमने कृषि में देख लिया। अब आते हैं स्वास्थ्य क्षेत्र में कैसे समावेशन किया जा रहा है। तो देखिए एक सौ सत्तावन नए नर्सिंग कॉलेज स्थापित किए जाएंगे। अब ये कॉलेज यानी और ज़्यादा आबादी तक अपनी स्वास्थ्य सुविधाएं मुहैया करा सकेंगे। सिकल सेल एनीमिया उन्मूलन मिशन शुरू किया गया है, ये इंपॉर्टेंट है। आप कोई भी वनडे एग्जाम करते हैं, सी टेट है, U P P C P C S है, यू पी पी है या एस एस सी है, एन डी ए है, सी डी एस है, कोई भी आप एग्ज़ाम है तो ये सिकल सेल एनीमिया उन्मूलन मिशन शुरू करना है, इस पर अनाउंस घोषणा हुई है। फार्मास्यूटिकल विकास अनुसंधान को बढ़ावा देने के लिए नया कार्यक्रम शुरू किया जाएगा। आईसीएमआर की चुनिंदा प्रयोगशालाओं में सुविधाओं के जरिए सरकारी और निजी संयुक्त चिकित्सा अनुसंधान को प्रोत्साहित किया जाएगा। इस पर ये सारे समावेश विकास किए जा रहे हैं। अब देखिए सरकार ने क्या किया है कि हेल्थ पर और शिक्षा पर बजट बढ़ाया है। आप अक्सर हिंदुस्तान में ये चर्चा रहती है कि हमारे यहाँ जो जीडीपी का प्रतिशत है वो शिक्षा या स्वास्थ्य क्षेत्र में कम है, अभी भी कम है, लेकिन आप देख रहे हैं पिछले साल की अपेक्षा जीडीपी का परसेंट के रूप में यानी 2.1 परसेंट जीडीपी का किस पे खर्च हो रहा है, ये हो रहा है हेल्थ पे, और 2.9 हो रहा है एजुकेशन सेक्टर पे। शिक्षा और कौशल, आप पता है भारत की सबसे युवा आबादी है, तो शिक्षा और कौशल बहुत ज़रूरी हो जाता है आबादी के लिए, उनको कौशल विकास के लिए, उनके रोजगार उन्नयन के लिए। जिला शिक्षा और प्रशिक्षण जो डाइट्स होते हैं उनमें टीचरों का प्रशिक्षण कराया जाएगा। बच्चों और किशोरों के लिए राष्ट्रीय डिजिटल पुस्तकालय की स्थापना करना, ये भी एक प्रावधान है। पंचायत वार्ड स्तरों पर पुस्तकालय खोलने के लिए राज्यों को प्रोत्साहित करना, कई सारे राज्य जो है इस पर कार्य भी कर रहे हैं ताकि लोगों तक ज़्यादा से ज़्यादा शिक्षा मुहैया कराई जा सके। सभी के लिए सुविधाएं, देखिए समावेशी विकास की उपलब्धियों में क्या-क्या सुविधाएं सबके लिए की जा सकती हैं।
ग्रामीण घरों में नौ करोड़ पेयजल कनेक्शन, अब देखिए नौ करोड़ सबका विकास हो रहा है, यानी सबको समेकित लेकर के किया जा रहा है। पीएम किसान के तहत एक दशमलव चार करोड़ से अधिक किसानों के लिए दो दशमलव दो लाख करोड़ नकदी अंतरण किया गया है। किसानों को मिला है बहुत ज़्यादा, स्पेशली कोविड काल में बहुत ज़्यादा राहत इससे मिली है। पी एम एस बी I यानी प्रधानमंत्री जो आवास योजना है और उन सब के तहत चवालीस दशमलव छः लाख करोड़ व्यक्तियों के लिए बीमा का कवर दिया गया है। ए एस बी एम के तहत ग्यारह दशमलव सात करोड़ पारिवारिक शौचालय बनाए गए हैं। उज्ज्वला के तहत नौ दशमलव छः करोड़ एल पी जी कनेक्शन दिए गए हैं। सैंतालीस दशमलव आठ करोड़ पी एम जन धन बैंक खाते खोले गए हैं और एक सौ दो करोड़ व्यक्तियों के लिए दो सौ बीस करोड़ कोविड के टीके, यानी समावेशी विकास जो है किया गया है और ये उपलब्धि रही है सरकार की। अब ये डाटा है, इसमें बहुत ज़्यादा कुछ बेरोजगारी दर आप देख सकते हैं, अभी 2022 में सात दशमलव दो परसेंट है, ये पीछे धीरे धीरे कम हो रही है। और अंतिम छोर पर पहुंचना यानी समावेशी विकास का यही मतलब है, जो लोग छूट गए हैं विकास की प्रक्रिया में, जो पीछे छूट गए हैं उन तक पहुंच बनाना, तो उसके लिए सरकार क्या कर रही है, प्रधानमंत्री पीवीटीजी विकास मिशन शुरू करना कार्यक्रम होगा, इसको आप लोग नोट कर सकते हैं। कर्नाटक के सूखा संभावित क्षेत्रों में धारणीय सूक्ष्म सिंचाई हेतु वित्तीय सहायता, सात सौ चालीस एकलव्य आदर्श आवासीय स्कूलों के लिए अधिकाधिक शिक्षकों की भर्ती करना। सरकार में शिक्षा क्षेत्र पर काफ़ी ज़्यादा खर्च कर रही है, तो सात सौ चालीस जो है लगभग लगभग हर ज़िले में एक एकलव्य आवासीय स्कूल खोले जाएंगे, उनके लिए शिक्षकों की भर्ती की जाएगी, उससे रोजगार में बढ़ोतरी होगी। पांडुलिपियों का डिजिटलीकरण, देख रहे हैं सरकार जितने भी डॉक्यूमेंट्स जितने भी बही खाते हैं उनका डिजिटलीकरण कर रही है। तो जो प्राचीन पांडुलिपियां हैं उनका भी डिजिटलीकरण भारत श्री उसके लिए स्थापित किया जाएगा और इस नाम से स्थापना करके उनका जो है डिजिटलीकरण किया जाएगा। तो समावेशी जो है सरकार इतने नए बजट के माध्यम से प्रोग्राम ला रही है और जो लक्षित वर्ग है उस तक विकास की प्रक्रिया में उनको शामिल करके देश को, राष्ट्र को, समाज को, सबको सशक्त बनाने का प्रयास किया जा रहा है। तो छात्रों, ये जो सात प्रायोरिटी थी उनमें से पहली पर हमने चर्चा की। काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण तथ्यों आपने जाने हैं, उन्हें आप नोट कर सकते हैं। अगले वीडियो में हम अगले लक्ष्य पर चर्चा करेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद। आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो ज़रूर हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और वीडियो अगर पसंद आए तो ज़्यादा से ज़्यादा इसे शेयर करें। Thank you.